और बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने बड़ी कार्रवाई करते हुए अपने भतीजे akash anand को बीएसपी के नेशनल को-ऑर्डिनेटर पद से हटा दिया है। akash anand से बीएसपी के उत्तराधिकारी की जिम्मेदारी छीन ली गई है। akash anand की सभी चुनावी रैलियां रद्द कर दी गई हैं। आपको बता दें कि akash anand ने हाल ही में विवादित बयान दिया था, जिसके बाद उनके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज कराई गई थी। इसके बाद मायावती ने akash anand पर यह बड़ी कार्रवाई की है। और akash anand को हटाने पर कांग्रेस ने मायावती और बीजेपी के बीच रिश्ता बताया और किसी और के दबाव में फैसला लेने की बात कही है।
देखिए, जो मायावती जी ने किया है उससे एक चीज स्पष्ट परिलक्षित होती है कि भारतीय जनता पार्टी से उनका अघोषित समझौता है। जो हमारा आरोप था वो पुष्ट हो रहा है। जिस तरीके से वो लोग सीटें चेंज कर रहे हैं, जिस तरीके से अपरिपक्वता का आरोप लगा करके सुश्री मायावती जी ने akash anand को कोऑर्डिनेटर के पद से हटाया है, वो साफ-साफ शो करता है कि कहीं ना कहीं सुश्री मायावती जी डर गई हैं या कोई समझौता किए हुए हैं।
और akash anand को बीएसपी के नेशनल को-ऑर्डिनेटर पद से हटाने पर समाजवादी पार्टी ने सवाल उठाए हैं। एसपी प्रवक्ता अशोक यादव ने कहा कि आकाश ने बीजेपी पर निशाना साधा, जो बीजेपी के साथ बीएसपी को भी नागवार लगा।
बहुजन समाज के कोऑर्डिनेटर रहे akash anand जी ने बीजेपी के ऊपर हमला किया। यह उनका हमला भाजपा के साथ साथ बसपा को भी नागवार लगा। और चूंकि बीएसपी का जो लोगों के अंदर परसेप्शन है यही है कि बीएसपी पर्दे के पीछे से बीजेपी को सपोर्ट कर रही है। तो इसका जीता जागता उदाहरण आपको उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में मिलेगा 2022 के, जब बहुत सारे कैंडिडेट्स के टिकट बसपा ने भाजपा के कहने पे दिए और इसका मीडिया में बाकायदे बयान भी वायरल हुआ, इसका वीडियो भी वायरल हुआ था। तो आज बहुजन समाज को ये सोचने की जरूरत है कि जो भाजपा बाबा साहब के बनाए हुए संविधान को बदलने पर आमादा है, उसके कई नेता लगातार बयान दिए कि 400 सीटें आने पर हम ब-, संविधान बदल देंगे। तो बहुजन समाज को डिसाइड करने की जरूरत है, सर्व समाज को डिसाइड करने की जरूरत है कि उसका वोट पूर्ण रूप से इंडिया गठबंधन के पाले में अगर आता है तभी भाजपा हारेगी और तभी बाबा साहब का संविधान भी बचेगा।
और इसी पर बातचीत करने के लिए संकेत इस वक्त हमारे साथ लखनऊ से जुड़ गए हैं। संकेत, अगर akash anand की बात की जाए, जिस तरह से उन्हें हटाया गया वो भी बीच लोकसभा चुनाव में, अब इसको लेकर सियासी हलचल बढ़ गई है, तरह-तरह से अलग-अलग विपक्षी पार्टियों की तरफ से प्रतिक्रिया आ रही है, लेकिन क्या akash anand की तरफ से अभी इस पर कोई प्रतिक्रिया आई है और इसको बाकी दल के साथ-साथ बीएसपी कैसे देख रही है, क्योंकि एग्रेसिव मूड में प्रचार कर रहे थे akash anand इस चुनाव, इस लोकसभा चुनाव में हमने देखा।
बिल्कुल जाहिर सी बात है कि बसपा सुप्रीमो मायावती के akash anand भतीजे हैं और उनको बसपा ने राष्ट्रीय संयोजक बनाया था akash anand को। और यही नहीं, अपना उत्तराधिकारी भी बसपा सुप्रीमो मायावती ने akash anand को बनाया था। तो ऐसे में जिस तरीके से वो चुनावी प्रचार अभियान में जुटे हुए थे, पूरी तरीके से आक्रामक चुनावी प्रचार अभियान जो वो मंच से बोलते थे अलग-अलग जनसभाओं में, काफी हद तक और उसमें आक्रामकता साफ झलकती थी। और यही वो वजह रही कि कई जगहों पर उन्होंने ऐसे बयान दिए जिसको बसपा सुप्रीमो मायावती को वो बयान ऐसे वो असहज महसूस कर रही थी। और जब सीतापुर के में एक विवादित बयान akash anand का सामने आया जिस पर एफआईआर दर्ज हुई, उस पूरे घटनाक्रम के बाद बसपा सुप्रीमो मायावती ने akash anand को पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक पद से हटा दिया है।
हम्म।
और यही नहीं, उन्होंने अपरिपक्वता का अभाव बताया akash anand में। तो जाहिर सी बात है कि इस पूरे घटनाक्रम को लेकर सियासी जो पार्टियां हैं उनके तरह-तरह के बयान आ रहे हैं, लेकिन इतना तय है जो akash anand की जो भी रैलियां थी, जनसभाएं थी, वो सभी बसपा की तरफ से निरस्त कर दी गई हैं। अब बसपा सुप्रीमो मायावती खुद चुनावी कमान संभाले हुए हैं।
हम्म।
इससे पहले हमने देखा कि akash anand लगातार चुनावी जनसभाओं में जा रहे थे, चुनावी अभियान की बसपा की वो पूरी तरीके से कमान संभाले हुए थे, कई जिलों के ताबड़तोड़ दौरे कर रहे थे लोकसभा चुनाव में, अलग-अलग सीटों पर पहुंच रहे थे।
हम्म। हम्म।
अब उनकी सभी रैलियां रद्द कर दी गई हैं जब से बसपा सुप्रीमो मायावती ने उनको उनके पद से हटाया है, उनको पद से मुक्त किया है।
हम्म।
यही नहीं, जो उत्तराधिकारी।
बिल्कुल, तो सारी जिम्मेदारी akash anand से छीन ली गई है और ये पहली बार नहीं है जो मायावती ने इस तरह से अनप्रिडिक्टेबल तरीके से कोई फैसला लिया हो। बहुत बहुत शुक्रिया आपका संकेत हमारे साथ जुड़ने के लिए और हमसे बातचीत करने के लिए। और इस वक्त लखनऊ से बड़ी खबर आ रही है, आईएसआई एजेंट, चलिए एक खबर आ गई है, पहले वो ले लेते हैं। akash anand को बीएसपी के नेशनल को-ऑर्डिनेटर पद से हटाने पर बीजेपी ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। राजनीतिक दल चलाने के लिए मैच्योर होना जरूरी है, बीजेपी ने इस पर कहा है। मायावती ने अपने हिसाब से फैसला लेगी।
का अपना अंदरूनी मामला है, वो आपको कैसे पार्टी को चलाना चाहते हैं, किस दिशा में लेके जाना चाहते हैं। अब उनको कुछ लगा होगा मैच्योरिटी नहीं होगी उसमें, मैच्योर होना भी बहुत ज़रूरी है इतनी बड़ी जिम्मेदारी के लिए।
मुझे लगता है कि उनके अपने काम होंगे जिस कारण से उनको हटाया गया होगा और आगे और कुछ अच्छा सुधार करेंगे।
लेकिन सर, क्या आपको लगता है कि जिस तरह से वो लगातार चुनाव प्रचार कर रहे थे, आक्रामक रूप से सरकार के ऊपर हमलावर थे, उसके बाद मायावती को खुद को उनसे डर लगने लगा कि जिस तरह से उनका लगातार ग्रोथ होती जा रही थी, लगातार बढ़ रहे थे?
देखिए, मायावती का अपना ओरा है, अपनी जगह है उसमें, लेकिन उनको किसी से डरने की आवश्यकता भी नहीं है। उनका पार्टी को चलाने का उनका अपना तरीका है, किस प्रकार से चलाना है, किसको आगे बढ़ाना है, क्या करना है, उसके तहत वो अपना काम करती हैं। वो शूट नहीं करा होगा तो हटा दिया होगा।
सर, लेकिन विपक्ष तो चुटकी ले रहा है कि आकाश आनंद जो है लगातार सरकार के ऊपर हमलावर थे, इसलिए मायावती ने उनको साइडलाइन कर दिया।
देखिए, विरोधी दल होता है, विरोधी बातें ही सोचता रहता है और विरोधी दल की तरह की बातें करता है। जो मायावती के विरोधी है, मायावती के विरोधी ऐसी बात करेंगे, लेकिन एक राजनीतिक दल चलाना, जिसका अपना दल है उसको अपना ही तरीके से उसको चलाना होता है। उसको बोल रहे हैं वो जो राजनीतिक दल उसको बोल रहे हैं, वो अपने दल में भी देखें किस प्रकार से वो करते हैं, क्या करते हैं, वो क्या वो अपने परिवार को चला रहे हैं, किस प्रकार से उनको कुर्सियां भी नहीं देते हैं, बदनाम भी करते हैं, बेइज्जती भी करते हैं। तो ये सब उनका अपना मामला है और जनता इस पर आज की तारीख में एक अच्छा सौभाग्य है कि जनता निर्णय करती है जी। जनता उनको वोट बैंक के द्वारा बताती है कि तुम्हारा ये निर्णय गलत था, ये सही है।